कौन सा IPO अपलाई करें और कौन सा नहीं सबसे पहले जानते हैं कि IPO क्या होता है उन पैसों का कमपनी करेगी क्या एक्सपेंशन करना चाहती हो तो पैसे चाहिए पुराने उधार जिन से लिए हैं वो वापस करना हो तो पैसे चाहिए तो इसने हम IPO में पैसा लगा कर फाइदा उठा सकता है बहुत सारे कारें एक IPO को अच्छा और बुरा बना सकता है और ये कमपनी निवेश के लिए सही है या नहीं एक सही मैनेजमेंट टीम एक नॉर्मल बिजनस को भी उंचाईयों पर लेकिए जा सकता है उस कमपनी के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए आज कल इतने सारे IPOs एक साथ आ रहे हैं कि हमें ये कन्फूजन हो जाता है कि कौन सा IPO अप्लाई करें और कौन सा रहे हैं और कभी-कभी तो एक ही डेट में दो-तीन IPOs एक साथ आ जाते हैं एक इन्वेस्टर के लिए लिमिटेट पैसों के साथ बेस्ट IPO चुनना मुश्किल हो जाता है करना क्या है? थोड़ी मेहनत इसे हमें मिल सकते हैं अच्छे रिटर्स और सेफटी भी इस वीडियो में हम एकदम बेसिक वे में आई-प्यो को समझेंगे और किस तरह मैं आई-प्यो एनिलीसिस करता हूँ इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा हलो है नमस्कार मैं हूँ अमित राठी आपका अपना सैटिफाइट फिनाइशल प्लानर सबसे पहले जानते हैं कि आई-प्यो क्या होता है आई-प्यो की फुल फॉर्म है इनिशियल पब्लिक आफर और आफर क्या है? आफर है कमपनी के शियर्स जो कमपनी बजार में बेचेगी और बदले में मिलेंगे कमपनी को पैसे अब कम्पनी को पैसे क्यों चाहिए? उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं जैसे कम्पनी expansion करना चाहती हो तो पैसे चाहिए पुराने उधार जिन से लिए हैं वो वापस करना हो तो पैसे चाहिए और day to day कम्पनी के कामकाच के लिए भी कम्पनी को पैसे चाहिए ये basic कारण होते जिसके कारण कंपनी अपना IPO लेकर आती है किसी भी कंपनी का IPO मार्केट में लाने के लिए सेभी की approval ज़रूरी है और ये काम में मदद करता है investor banker जिसको कंपनी hire करती है पूरे IPO प्रोसेस को complete करने के लिए अब मैं बताता हूँ सबसे interesting fact IPO का जो मूली होता है न वो सरकार या और कोई decide नहीं करता बलकि जो investor banker IPO को live करता है वो ये फैसला करता है बहुत सारे कारण एक IPO को अच्छा और बुरा बना सकते है और एक investor की जिम्मदारी है को वो इन सब चीजों को knowledge में रखे और invest करने से पहले सबी चीजों को अच्छी तरह चेक करे सबसे पहला step है कि आप जिस कंपनी के IPO में अपना पैसा लगाएंगे उस कंपनी के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए और ये जानकारी आपको मिलेगी कंपनी के DRHP में DRHP की full form है Draft Red Hearing Prospectors जो कि हर IPO वाली कंपनी तयार करके सब्मिट करती है सेवी के पास ये आपको BSC और NEC साइट पे मिल जाएगी इस डॉक्मेंट में कंपनी के financials, promoters and operations के बारे में सभी details होते हैं इससे आप चेक कर सकते हैं कि कंपनी की profits कैसे हैं उसके sales trend क्या है कंपनी का vision क्या है और ये जो पैसे बजार से IPO के जरिये उठाएगी उन पैसों का कंपनी करेगी क्या अब आते हैं दूसरे step में जिसमें आपको पूरी fundamental analysis करनी हो है जो शुरू होगी economy analysis फिर industry analysis और last और final होगी company analysis इस analysis को हम top to bottom approach कहते है पहले economy, फिर industry और फिर company तो पहले economy analysis तो economy analysis सुरू होती है इंडिया की overall economy projections की analyze करने से जैसे देश की GDP growth जिस product में company deal करती है उस industry के लिए सरकार क्या क्या कर रही है और future growth क्या है फिर आपको देखना होता है कि company जिस industry में है उस industry की future projections कैसी है उस industry में company के competitors कौन-कौन है company का अपने industry में market share क्या है माल लीजिये company 10% market को capture किया हुआ और industry की growth year on year 25% होने वाली है ऐसा देखने से आपको अप्रोक्स ये पता चल जाएगा कि company के revenue future में क्या रहने वाली है और ये company निवेश के लिए सही है या नहीं ये ज़रूरी है कि industry की present और future positive होनी चाहिए क्योंकि stock price तो future growth projection से ही बढ़ेगा जब ये confirm हो गया कि company एक अच्छी industry को belong करती है जो कि आने वाले time की काफी grow करने वाली है फिर हमें company के post financial data को analyze करना होता है अगर आपको basic factors बताओं तो company का revenue growth और trend बढ़ता हुआ होना चाहिए company में debt का हिस्सा जितना कम होना उतना अच्छा है ये एक basic criteria हो सकता है company को analyze करने के लिए लेकिन कुछ company Zomato या PTM जैसे भी हैं जो loss कर रही है पर उनके valuations एक startup के तरह किया जाता है चाहाँ ये लगता है कि long term में जाकर company अच्छे profits आएंगे तो इसलिए हम IPO में पैसा लगा कर fire out आ सकता है इसके बाद आती है promoters और management team के analysis ये जानना बहुत ज़री होता है कि promoters कौन है और management team कैसी है और इनका experience industry में कितना है एक सही management team एक normal business को भी उचाईओ पर लेकिए जा सकता है और गलत management एक अच्छी company के prospectors खराब कर सकती है इसलिए management check करना बहुत ज़रूरी है फिर बारियादी है company के funds के utilize करने के plan को ये जानना ज़रूरी होता है कि company जो funds उठाएगी उसका use किस जगा पर होगी कितना percentage company पहले के उधार को चुकता करने के लिए उठा रही है या company growth के लिए पैसा use करेगी हम उन IPO समय पैसा लगाएंगे जहां company growth के लिए पैसा उठा रही है company के growth होगी तब ही तो उस shareholder के पैसे बढ़ेंगे इसके बाद आपको company के competitors और उनकी position को analyze करना ज़रूरी है सबसे अची बात यह है कि आपको सारी जानकारी company के DRHP documents में मिल जाएगी उससे आप analyze कर सकते हैं कि competitors के comparison में company के आज का status क्या है और आने वाली position कैसी होगी इसके साथ आपको company के risk को analyze करना भी बहुत ज़रूरी है present समय में company को पर कोई बड़ी litigation या liabilities नहीं होनी चाहिए और अगर ऐसा है तो उन company से future पर क्या असर हो सकता है यह analyze करना ज़रूरी है अगर बड़ी litigation या liabilities आपको दिखती है तो ऐसे IPO से आपको धूर रहना चाहिए तो यह हो गई पूरे IPO analysis करने का तरीका जिससे आप सही IPO में अपना पैसा invest कर सकते हैं उमिद करते हैं कि आपको आप IPOs के analyze करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी और अब आपको IPOs के जरीए जादा से जादा profits होगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इससे जरूर लाइक कीजिए और comments में हमें बताइए कि आपको कौन से tips सबसे अच्छे लगी साथ यह वीडियो को share करना मत भूलिए इन सबसे हमें अच्छे ची वीडियो बनाने का motivation मिलता है और हाँ अगर आपने अभी तक अपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी subscribe करें हमारे बारे में और जानने के लिए और अपने profile के हिसाब से एक investment strategy लेने के लिए आप हमारी website को check out कर सकते हैं जिसका link हमने description में दिया हुए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत-बहुत धन्यवाद और हाँ invest करें, खुश रहें